तो आज बनाने जा रहे हैं फ्रेंड छोला और पनीर एक साथ बहुत अच्छा लगता है खाने में आज मैंने सोचा आप लोगों के साथ में यह रेस्पी सेयर करूं तो इसके लिए मैंने यह चोले लिए हैं और छोलों को बढ़िया से मैंने बॉयल कर लिया है जिस तरह से हम चोले बनाते हैं बिल्कुल सेम उसी प्रोसेस से बॉल बॉयल करना है इसको तो मैंने इसमें खड़े गरम मसाले डाल के बॉयल कर लिया है इदर मैंने पनीर के चोटे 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 कर लिए हैं तुकडे आप अपनी साब से चोटे बड़े जैसे आपको पसंदो वैसे कर स तो इढ़ाते हैं तो गड़ाइए बाइब गड़ेश गड़ाइब देते हैं तो हम इस नदीवा घ्ल कर देगे। एक तेज़ पता डाल देंगे क्योंकि मैंने छोले बॉल किये तो तेज़ पता नहीं डाला था और यह मैंने अध्राग लैसून, हरी, मेच, टमाटर, प्याज यह सब मैंने पेश्ट बना लिया तो यह डाल देंगे और इसको बढ़िया से मिक्स कर देते हैं और इसको कर देंगे हम डाल मिर्च अब नहीं डाल सकते हैं लेकिन अभी हम नहीं डालेंगे लाल मिर्च बाद में डालेंगे और इन मसालों को हमें बहुत अच्छे से पकाना है जब तक इनकी बड़ी ऐसी खुसबूँ ना आने लगए और तेल न छोड़ दे मसाले तो देखिये मसाले हमारे अच्छे से भुन रहे हैं लेकिन मज़े और भुनना है तेल भी छोड़ने लगें तो इसी के साथ में थोड़ी सी हम हरी धरिया डाल देंगे और इसे भी बड़ी ऐसे मिक्स कर देंगे और अब पकने देते हैं धीमी आच में मसालों को तो यह देखिये मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं इनमें से अच्छी खुच्बू आ रही है और यह तेल भी छोड़ दिये हैं तो अब इसमें हम पानी डालेंगे ग्रेवी आप अपने हिसाब से पतली गाड़ी जैसी आपको पसंद वेसी रख सकती हैं और इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसको थोड़ा सा उबाल आने देते हैं थोड़ा सा पाने मौर डाल देंगे इसमें और इसको ढग के एक उबाल आने देते हैं तो ग्रेवी में बढ़िया सा उबाल आ गया है तो अब इसमें हम ये छोले डाल देंगे तो छोले में थोड़ा सा पानी था वो भी मैंने उसी में डाल दिया है और इसी के साथ में हम ये पनीर डाल देंगे तो पनीर आप चाहे तो तल लीजिए जैसा आपको पसंद हो मैंने तला नहीं है मुझे ऐसी पसंद है इसलिए हम ऐसी डालते है तो इसको mix कर दिया थोड़ासा इसमें थोड़ासा नमक और डाल देंगे तो यह हो गया हमारा स्वादा नुशार नमक और इसे mix कर देंगे और हमारी सबजी कितनी अच्छी अभी सी दिख रही है तो अब इसको हम ढख के धीमी आच में पकने देंगे पहले तेज आच में हम इसको खुला लेंगे इसके बाद धीमी आच में कम से कम पांच-सात मिनिट तक पकने देंगे तो हमारा इसमें उबाल आ जाने देते हैं तो यह देखिए पकते-पकते 5 मिनट हो गया है और हमारी सबजी थोड़ा सा अच्छे से पक गई है लेकन हम इसे 2 मिनट और पकाएंगे तो 2 मिनट जब तक यह पक रही है तक इदर इसका हम तड़का तयार कर लेते हैं तो यह मैंने चम्चा लिया है गैस पर चड़ाया है और मैं इसमें लाल मिर्च के तड़का लगाऊंगी क्योंकि मैंने लाल मिर्च पहले नहीं डाले हैं तो चम्चा को थोड़ा सा गरम हो जाने देते हैं चमचा हमारा गरम हो गया है, इसमें बहुत थोड़ा सा तेल डालेंगे, ज्यादा नहीं डालेंगे, बस इतना सा ही, क्योंकि सब्जी में मैंने अल्रेडी तेल हम उतना डाल चुके थे जितना हमें सब्जी में चाहिए था, तेल को अच्छे से गरम हो जाने देते हैं, तो त अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा गैस को बंद कर दिया तो गैस को मैंने बंद कर दिया है और पांच मिनट हम इसको ऐसा ढखके रखेंगे इसके बाद खोलेंगे संब पांच मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी बन के तयार हो चुकी और कितनी अच्छी लेग रही है यह अब भी चम्चा हमारा गरम है और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला उपर से और थोड़ी सी हरे धनिया ये गई और ये लेजिए हमारा छोला पनीर पतले रसे कबन के तयार हो गया है तो रसा आगर आपको गाढ़ा रखना है तो आप गाढ़ा रखिए और मैंने थोड़ा सा पतला बनाया थे, क्योंकि मेरे बेटे को थोड़ा सा पतला रसा पसंद है, तो इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं, यह बहुत टेश्टी लगेगी तो यह हमारे छोले पनीर की सब्जी बहुत ही टेश्टी बनके तयार हो गई है आप लोग एक बार जरूर ट्राइ करिएगा फ्रेंट्स सभी को बहुत पसंद आएगी तो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक, सेयर, कमेंट करना चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बल आइकन को दबाना तो बिलकुल ना भूलना मिलते हैं फ्रेंट्स अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए और टेक केर